हेलो दोस्तों मैं श्वेता आपका बहुत बहुत स्वाइथ करती हूँ कुप भी श्वेता में आज मैं आपकी लिए कर आहिए बहुत ही टेस्टी आमका इन्सटेंट अचार जो की सब को बहुत जादा पसंद होता है यूँ तो हम पूरे साल भर आमका अचार खाते ही हैं बहुत पसंद होता है मगर लिए यह परियाट तेल इसे 2-3 महीने के लिए रख करके रख सकते हैं हमें इससे हमें तो करना होता है जिससे अचया बहुत भी घराम नहीं होता है तो चलिए बनानेस स्टार्ट करते हैं एक किलो आमी ली है जिनने अच्छे से धुल लिया था और इस तली चुटी चुटी कुरों में काट लिया है आप चाहे तो बड़े बड़े टुक्रों में भी काट सकते हैं साबूत масाले लिए मेथी दाना लिए साट से आथम सुखी लाल मिशली और सॉफ लीए और देरच स्माच बेर लीए सहाँ आ 오른 राय लिए technosal पीजब और कलोंजी लिए पैन को इस पर चड़ाना है सूखे साबूत मसाले हमें ड्राय रोस्ट करना है इसमें लाल मेज धनिया मेथी और सौंफ लिया है एक से दो मिनिट के लिए मीरियम फ्लेम पर भूनना है सिर्फ एक अच्छी खुश्बू आने तक बहुत सादा नहीं मूनना है सिर्फ जैसे इसमें से खुश्बू अच्छी आजा आपको अफ कर देना है हमें अपने सारे स्पाइसे से ग्रैंडर में डाल देने है ये रोस्ट की वे मसाले हमें सारे अपने終特別 मेलें ने और साथ ही एड़ चमच नमक तोड़ा ही लगता है और एक चमच हल्दी पाउडर और साथ ही यहां पर आधा चमच हमने अहां पर हींक यूज करा है कहा जाता है हींक बिना तो अचार अदूरा और यह हकीकत है और हमें कुछ इस तरीके से अधर दरा पीस लेना आए बहुत ज दूएंदार थोड़ा ठंडा कर लेना है जैसे गुन गुना रहे हमें इसमें डाली है राई पीली सर्थो और साथ ही मीथ अच्छे से मिक्स कर लेना है यहां अब हमारी फ्लेम अफ है इस बात का जियान रखें विवे में अनी किया है अपनी इसमें बरीक गटा हूँ आम डाल देना है मतलब बरीक तो नहीं है मोटे मोटे टुकडों में कटा है जैसा भी आपने कार्टा इस एड कर लेना है और अच जरूरें आप्टे जोब हुन ने हमें इसमें कि टालना है अपने भुने मसालो का पाउड़र जोन अच्छे मिक्सूटाइनी यहां मीच्छे जोन कर कर देना है चार से पाँच मिनिट लो फ्लेम पर ढख कर लेना है एंड़ान दो नहीं है पानी हमारा इसमें साला सूख जाएगा और बहुत ही अच्छा पका लेना है आप कह रहे होंगे आपने पानी डाल दी तो खराब हो जाएगा तो यह भी बिल्कुल खराब होने बाला न तक थंडा ना हो जाए दस मिनिट के लिए पंदर मिट के लिए से छोड़ देना है फ्रेम बिलकुल ओफ था यह अपनी ही गर्माट में अच्छे से कुख हो जाएका और इसे टेस्टी भी बहुत जादा बनता है और यह हमारा बहुत ही टेस्टी अचारवन के तयार है इसको निकालते बड़ क्लीन शमज का यूजर करना है और हमें इसे फ्रिज में स्टोर करके ही रखना है और हातों के यूल बिलकुल ना करें से निकाल दूे आपका 2-3 महिने बहुत हराम से चल जाएक आप चाहे तो यह तो तेल बढ़ा भी सकते हैं और तेल कम भी कर सकते हैं इस जरूर राइ कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आए, अगर वीडियो पसंद आए, तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब, थैंक्स पो वाचिंग,